Who was the first elected chairman of Constituent Assembly? Constitution को बनाने के लिए जो assembly बनाई गई थी, उसका पहला निर्वाचित chairman कौन था? देखिए जो ये assembly बनाई गई थी, इसका निर्वाचन जो किया गया था, उसके अंदर डॉक्टर राजेंदर परशाद को इसके chairman चुना गया था. लेकिन उनको चुनने से पहले, जब 9 December 1946 को ये एक assembly बनाई गई, तो temporary तोर पर, ऐस था ही तोर पर, डॉक्टर सचिदानन सिना को जो है chairman निक्त किया गया था, और उसके बाद डॉक्टर राजेंदर परशाद का chairman के तोर पर नाम जो है, वो जे भी कृपलाने ने सुझाय था. यानि कि starting में डॉक्टर राजेंदर परशाद इसके chairman नहीं थे, starting में जो first chairman था, चाहिए वो temporary था, वो थे डॉक्टर सचिदानन सिना, उसके बाद राजेंदर परशाद जी बने, और उनका नाम suggestion किया था, जे भी कृपलानी से ने. तो ये कुछ point है जो आपको अपने mind में रखना है किसे भी competition की त्यारी करने के लिए.